हमारे साथ दीक्षित जी हैं। बहुत धन्यवाद दीक्षित जी। आर एस दीक्षित जी Ananda एक बहुत बड़ी कंपनी चलाते हैं और दूध से बने उत्पाद उनको बेचने का काम करते हैं। ये हमें ये समझाइए, अभी एक आ, आ, किसान भाई ने हमारे ये कहा था कि नहीं, दूध आप पैदा नहीं करते हैं, दूध तो हम देते हैं आपको। कैसे आप किसानों से दूध लेते हैं, कैसे आप किसानों को आत्मनिर्भर बना रहे हैं और कैसे आ, Ananda को Ananda होने का श्रेय आप किसानों को कितना देते हैं?
नमस्कार। सबसे पहले मैं धन्यवाद देता हूँ Kisan Tak को, जिन्होंने मुझे इस मंच पर बुलाया, और मैं प्रणाम करता हूँ किसान भाई और बहनों को। देखिए, मैं भी किसान का बेटा हूँ। मेरा जन्म आगरा के एक छोटे से गांव में हुआ और वहाँ मेरे पिता ने मुझे एक बात सिखाई, जो कि किसान थे, कि अगर जीवन में कभी समय मिले तो इस डिवीज़न को एक उस लेवल तक ले जाना है कि जो भारत की शान बन सके। आप जान कर के आपको खुशी होगी, उत्तर प्रदेश के अंदर आज जो प्रादेशिक डेयरी कोऑपरेटिव जो थी वो उतना काम नहीं कर पा रही है जितना Ananda काम कर रही है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज हम लोग 20 वेटरनरी डॉक्टर हैं हमारे पास कंपनी के रोल पर। हमारे पास जो एआई टेक्नीशियंस हैं वो हज़ारों की संख्या में काम कर रहे हैं, फुल्ली डिजिटल काम कर रहे हैं। आज हम लोग जो शहीद भाई ने बताया था कि जो इजराइल में 36 लीटर देती है गाय, हमारी देश की गाय कैसे दूध बढ़ सकता है उस पर काम कर रहे हैं। तो सीमन अच्छी क्वालिटी का अगर जाएगा और उससे गांव में जब काम होगा तो ये ब्रीड डेवलपमेंट पे काम हम लोग कर रहे हैं। आज यूपी के 6000 गांव में हम लोग ये अभियान लगा करके काम कर रहे हैं। 3 लाख किसानों से हम लोग दूध प्रोक्योर कर रहे हैं और किसान के उत्पादन कैसे बढ़ सके उस पर ज़मीन में जाके काम कर रहे हैं। अभी एक नया अभियान हम लोगों ने चालू किया है कि गांव में जब किसान के पास जो गोबर पैदा होता है उसके पास उसकी यूटिलाइजेशन आज क्या बची है कि वो उपला बनाता है या उसके लिए खाद बनाता है, और वो खाद भी एजिंग होती है, करीबन 1 से 1.5 साल में जाकर के खाद तैयार होता है। हम लोगों ने अभी भारत की सबसे बड़ी बैंक एसबीआई के साथ मिलकर के, तो एसबीआई, Ananda और किसान, हम तीनों मिलकर के बायोगैस प्लांट लगा रहे हैं। यूपी के पहले डिस्ट्रिक्ट में चालू किया, बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट में, आज 5 डिस्ट्रिक्ट में हम लोग इनको लगा चुके हैं। ये 50,000 रुपये की आइटम है बायोगैस प्लांट, जिसको हमने किसान को फ्री ऑफ कॉस्ट दिया है।
उससे उसके घर की जो गैस का सिलेंडर है उसका खर्चा खत्म हो गया, उसका घर में जो गोबर पैदा हो रहा है उससे खाद बन के स्लरी तैयार हो गई, उसको केमिकल रहित खेती पैदा करने में उसको सहयोग मिल रहा है। तो इस प्रकार से अगर जो आज विदेश में भी बात चलती है कि हम जीरो कार्बन एमिशन पे कैसे काम करें, जो मीथेन गैस निकलती है हमारे पशुधन से उस पर कैसे काम कर सकें, तो उस पर Ananda एक कमिटमेंट के साथ उस पर काम कर रहा है, जो आने वाले समय में आपको धरातल पे और ज़मीन पे बहुत तेज़ी से नजर आएगा। मैंने पर्सनली योगी जी से मुलाकात की, उनको अपनी इस पूरी स्कीम के बारे में बताया और उन्होंने मुझे बोला कि तीन महीने बाद आप पूरा ये काम करके अगर मेरे से मिलते हो तो मैं आपको भारत सरकार की तरफ से भी इसमें कुछ सहयोग करना चाहूँगा, क्योंकि रियली ये किसान, सरकार और सब लोगों की ज़रूरत है कि हम जीरो कार्बन एमिशन पर कैसे काम कर सकें। और गैस सिलेंडर की जिस प्रकार से कीमत बढ़ रही है, अगर किसान के गोबर से ही घर में गैस पैदा हो जाए। और एक बात और मैं आपको बताऊंगा कि जो मीथेन गैस निकल रही है उसमें कोई स्मेल नहीं है, आप उससे रोटी बना सकते हैं, आप अपने आसपास में किसानों से चेक कर सकते हैं कि अच्छी क्वालिटी की गैस निकल रही है, उसका गैस का खर्चा जीरो हो जा रहा है। एक मिनट में और लेता हूं। हमने एक योजना और चालू की है अभी कि जिस किसान के पास ज़मीन नहीं है, जिस किसान के पास पैसा नहीं है, उसको हम भारत देश की सबसे बड़ी बैंक एसबीआई के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, उसको हम कैटल लोन दिला रहे हैं। उस कैटल लोन का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो नौ परसेंट है। अगर वो टाइम से उसका ईएमआई देता है, किस्त देता है Ananda को दूध दे करके, तो तीन परसेंट का रिबेट फिर से मिल जाता है। और उसका जो पशुधन है उसको भी डायरेक्ट सोर्स से हरियाणा राजस्थान से दिलाने पर डिजिटली काम कर रहे हैं ऐप के द्वारा। इस अभियान पर भी काम चालू हुआ है। ये जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप करके सिस्टम बना है। मेरे ख्याल से अब तक हम लोग दो सौ करोड़ रुपया दिला चुके हैं इस काम के लिए। और मैं आपको गर्व से कह सकता हूं कि उसमें से एक भी लोन किसी किसान का डिफेक्ट नहीं हुआ है, उसकी टाइम से किस्त जा रही है। तो धरातल पर जब कोई कंपनी काम करती है तो किसान का विकास निश्चित होता है।
दीक्षित जी, ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपने ए, ए, आ, सर एक अगर आप आज्ञा दें तो आप आपसे पूछ लेंगे, मैं आ, समाप्त कर लूं। आप ही के काम की बात इसमें से दीक्षित जी ने जो बात कही उससे आ, आ, हमारे मस्तिष्क में आई है। दीक्षित जी, क्या किसान आपको दूध जो दे रहा है, कुछ आप ऐसा आंकड़ा दे सकते हैं कि एक गांव के कुछ किसान या एक गांव के सौ किसान आपको पिछले पाँच वर्ष, दस वर्ष, पंद्रह वर्षों से दूध दे रहे हैं, ऐसा आप कुछ बता सकते हैं? और क्या वो जो पंद्रह साल पहले आपको दूध दे रहा था वो आज भी दूध ही दे रहा है, या आपने कोई ऐसा प्रयास किया है कि वो उद्यमी बन गया है आज, सिर्फ दूध वाला वो तो नहीं रहा बेचारा कि दूध ही देता रहा आपको और आप Ananda बढ़ता गया, फलता फूलता गया और वो किसान वहीं रह गया, ऐसा तो नहीं है?
नहीं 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 नहीं, ऐसा है। एक्चुअली क्या है, हमें आ, मिनट में बात करनी होती है कि मुझे अपनी बात तीन से चार मिनट में, पाँच मिनट में रखनी है। जो काम किया जाता है वो धरातल पे बहुत बड़ा होता है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि हम लोग एंटरप्रेन्योर की जो स्कीम चला रहे हैं, जिसमें गांव के किसान के नौजवान को ला करके हम शहर में रोजगार करा रहे हैं, उसको ट्रेनिंग दे रहे हैं। आज इस प्रकार से हमारी इस योजना में 2000 लोगों को हम लोग शहर में रोजगार दिला चुके हैं। और रोजगार का मतलब उसको जॉब नहीं दे रहे हैं, उसको खुद का मालिक बना रहे हैं। पूरे पंजाब में अगर आप देखें तो आपको Ananda की प्लेसमेंट नजर आएगी और वहाँ पर यही नौजवान लोग वहाँ पर काम कर रहे हैं। और मैं फिर बता दूं, जो वो गाड़ी चलाते हैं उस गाड़ी की ईएमआई Ananda देती है। गाड़ी को हम जो फाइनेंस कराते हैं बैंक से, उस लड़के के नाम कराते हैं। और ये, ये स्कीम बहुत बड़ी चल रही है आज की डेट में।
मतलब कम से कम एक गाड़ी आपने दे दी दूध को आप तक पहुंचाने के लिए।
यस सर। और, और गांव में क्या कर रहे हैं हम, हमारी खुद के कैटल फीड जो हमारा प्लांट है, पशु आहार का जो प्लांट है, जिसमें 200 टन रोज की जो प्रोडक्शन होती है, उसके पीछे हमने एक गौशाला बनाई है साहिवाल गाय की, सिंगल ओरिजिन की।
जी।
उसमें हमारा प्रयोग है कि हम किसानों को ट्रेनिंग दे करके गांव में ही अगर नौजवान अपने माता-पिता के साथ रह करके उनकी सेवा करते हुए गांव में ही पचास हजार लाख रुपए की इनकम करना चाहता है, तो कंप्लीट पूरा मॉडल तैयार हो गया है। और हम किसानों की वहाँ ट्रेनिंग करा करके ये गांव-गांव में अभियान चला रहे हैं, जिसमें सर ने बताया गवर्नमेंट की भी स्कीम है, बैंक की भी योजना है। Ananda बैंक, भारत सरकार और किसान, किसान का नौजवान बच्चा, ये मिलकर के एक ऐसा पूरा मॉडल तैयार करेंगे जिससे जो आपने कहा है वो देश की पूरी प्रॉब्लम पर काम होगा।
AnandKaro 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 AnandKaro.